हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बाक टू दा चानल दो लर्निंग होम आज हम सीखेंगे पुदीने का पानी बनाना जिसको गोलगप्पे या पानी पूरी के नाम से भी जाना जाता है इसके लिए हम इस्तमाल करेंगे 200 ग्राम पुदीना और पुदीने को हम अच्छे तरीके से पीस लेंगे पीसने के बाद एक लिटर पानी में पिसा हुआ पुदीना डालेंगे और अच्छे से मिक्स कर देंगे इस तरीके से मिक्स करना है अब हम गरम पानी में इमली को भीगो कर रख देंगे करीद 10 से 15 मिनट तक हमारी इमली भीग के रखी रहेगी अब हम अपने पुदीने के पानी में तीन चम्मच पानी पूरी मसाला, दो चम्मच पतांजली जलजीरा, आदा चम्मच काला नमक और एक चम्मच चाट मसाला डालेंगे, अब जो हमारी इमली है उसको हम अच्छे से मिक्स करके पेस्ट बना लेंगे और फिर हम चन्नी की मदद से पानी पूरी मसाले में पानी में इमली का पानी डाल देंगे और सारी चीजों को अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे मिक्स करने के बाद एक साफ परतन में हम पुदीने के पानी को चनी की मदद से अच्छी से चान लेंगे इस तरीके से बीच में हमें चम्मच की मदद से उसको चलाना होगा और यह देखिए हमारा पूरा पानी छण चुका है और यह पेस्ट है इस पेस्ट जो इस्तमाल होता है वो भी मैं आपको बहुत जल बताऊंगी आप यह मत सोची गया कि हम इसको फैक देंगे दोस्तों यह हमें बहुत ही अच्छे से इस्तमाल करना है जो मैं आपको अपनी अगली वीडियो में बताऊंगी तो हमारे चानल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आप नेक्स्ट वीडियो भी देख पाएं और हमारा स्वादिष्ट पानी पूरी का पानी तैयार है आप आप सबको बहुत स्वादिष्ट लगेगा डू सब्सक्राइब टो आर चानल और थांक यू फॉर वाचिंग दे वीडियो